नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पर स्वागत करता हूं। I hope काफ़ी सारे लोगों ने आज अच्छा पैसा कमाया होगा मार्केट में, क्योंकि मैंने एक, अ, सारे लेवल्स आपको बता दिए थे, कौन से लेवल पर आपको कहाँ पर ट्रेड करना है, कौन सा स्टॉक्स आपको ट्रेड करना चाहिए, वो सारा चीज़ मैंने आपको क्लियरली बता दिया था। तो चलते हैं हम लोग डायरेक्टली, अ, कल के लिए। कल वीकली एक्सपायरी है, क्योंकि, अ, थर्सडे के दिन एक्सपायरी नहीं हो पाएगा क्योंकि उस दिन मार्केट का हॉलीडे है, तो कल आपका वीकली एक्सपायरी होने वाला है। तो गाइस एक चीज़ को ध्यान में रखिएगा, हर एक्सपायरी में ये चीज़ आपको बोलता हूँ कि कल अगर आप ट्रेड करते हो, टारगेट जो है जहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस है उससे पहले आप प्रॉफिट बुकिंग करने की कोशिश कर लीजिए, क्योंकि एक्सपायरी के दिन कभी भी टारगेट सही से नहीं आते हैं। मार्केट थोड़ा वोलेटाइल होता है, स्टॉक्स थोड़ा वोलेटाइल रहते हैं, इसीलिए आपको टारगेट थोड़ा ज़्यादा सही से, अ, परफेक्टली आपको नहीं मिल सकता। तो एक चीज़ आप ध्यान में रखिएगा कि अगर आपको कल पैसा कमाना है तो आपको एक चीज़ को फोकस रखना है, वो क्या है, आपको, अ, टारगेट जो है थोड़ा छोटा रखना है। चलिए वीडियो को स्किप मत करिए, शुरू से आखिर तक देखिए। जो भी वीड-, अ, स्टॉक्स हैं उसके ऊपर हम लोग थोड़ा डिस्कस करेंगे और कौन से स्टॉक पर ट्रेड करना है नहीं करना है, बहुत सारा चीज़ हम लोग एनालिसिस करेंगे। शुरू करेंगे DLF के ऊपर। DLF का देखिए, मैंने एक चीज़ आपको कल बताया था, कैंडल ख़राब बना है तो ये अगर जाता भी है तो कहाँ तक जा सकता है, मैंने आपको कहा था कल। DLF का मैंने दिया था, अ, 323 तक मैंने आपको, सॉरी 322 और 23 तक मैंने आपको टारगेट दिया हुआ था, 23 तक। इसने 321 के आसपास इसने लो लगाया, यानी कि एग्जैक्टली हमारे टारगेट को उसने अचीव किया है। और रेजिस्टेंस भी मैंने आपको दिया था, अगर मैं वीडियो कल का अगर थोड़ा बहुत डिस्कस भी करूँगा तो आप लोगों के लिए ही, अ, थोड़ा ज़्यादा लंबा हो जाएगा। ट्रिपल थ्री, ट्रिपल थ्री का रेजिस्टेंस मैंने बताया था, एग्जैक्टली ट्रिपल थ्री का रेजिस्टेंस फेस करके ही मार्केट ने नीचे आया है। तो चलते हैं डायरेक्टली हम लोग लेवल्स के ऊपर। कल कौन से लेवल पर इसको आप ट्रेड कर सकते हो, थ्री ट्वेंटी रुपीज़ सेवेंटी पैसा का सपोर्ट रहेगा। थ्री ट्वेंटी रुपीज़ सेवेंटी पैसा के नीचे अगर जाता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा थ्री वन फाइव फिफ्टी पैसा, दूसरा टारगेट रहेगा three one zero thirty five पैसा। याद रखिए अगर DLF three twenty rupees eight, seventy पैसा के नीचे चलता है सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा थ्री वन फाइव फिफ्टी पैसा, दूसरा रहेगा three one zero thirty five पैसा। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ, रेजिस्टेंस रहेगा three two six eighty five पैसा। जैसे ही three twenty six rupees eighty five पैसे के ऊपर चलता है आप बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा three twenty nine rupees ninety पैसा, दूसरा रहेगा थ्री हंड्रेड थर्टी थ्री। याद रखिए अगर DLF three twenty six fifty five, sorry, eighty five पैसे के ऊपर चलेगा तभी मैं बाइंग के लिए थोड़ा बहुत यहाँ पर सोच सकता हूँ।
और टारगेट कहाँ तक रहेंगे, थ्री ट्वेंटी नाइन नाइन्टी पैसा और ट्रिपल थ्री, यहाँ तक आपको काफ़ी अच्छा टारगेट देखने को मिल सकता है। तो ये यही, यही थ्री ट्वेंटी और three twenty thirty sorry three fifteen के आसपास कहीं से सपोर्ट लेने की कोशिश ज़रूर करना चाहिए मार्केट को। तो गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस था मैंने बता दिया हूँ, प्लीज़ आप लोग लेवल्स नोट करके ट्रेड करिए। वीडियो अगर पसंद आता है वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा Tata Motors. देखिए Tata Motors पर भी हमने ऐसा कुछ एनालिसिस किए थे, कहाँ तक हमने आप ट्रेड प्लान किया था, टू नाइन्टी वन सेवेंटी पैसा तक एग्जैक्टली। एक चीज़ ध्यान में रखिए, मैंने टारगेट कहाँ तक आपको बताया था टाटा Tata Motors का, अगर नीचे जाता है टू नाइन्टी सेवन के नीचे जाएगा टू नाइन्टी वन सेवेंटी पैसा का डायरेक्ट ये टारगेट हिट कर सकता है। टू नाइन्टी टू एटी पैसा का लो लगाया है। जितने लोगों ने एनालिसिस देखा है, जितने लोगों ने पैसा कमाया है, प्लीज़ आप लोग कमेंट करके ज़रूर बता सकते हो। और मैंने आज काफ़ी अच्छे ट्रेड मैंने दिए थे, इवन मैंने फ्री Telegram Channel पर भी करीबन चार पांच स्टॉक्स मैंने अपडेट किए थे, ट्रेड अपडेट किए थे, हर एक में काफ़ी अच्छा पैसा सब लोगों ने कमाया है। पेड सर्विस में मैंने विप्रो वगैरह और आईटी सेक्टर में तीन, तीन स्टॉक्स मैंने ट्रेड करवाए थे, बीपीसीएल मैंने ट्रेड करवाया था, इवन कल भी मैंने दिया हुआ था यूट्यूब चैनल पर, तो काफ़ी सारे लोगों ने अच्छे पैसे कमाए। अगर आप चाहते हो कि पैसा कमाने के लिए तो आप लोग मेरे फ्री Telegram Channel है उसमें भी ज्वाइन कर सकते हो। अगर चाहते हो कि नहीं पेड सर्विस में जाके काफ़ी अच्छा पैसा बनाते हैं सब लोग, तो अगर आप भी चाहते हो कि आप फ्री सॉरी पेड सर्विस में जाके ज्वाइन करने के लिए, तो उस टेलीग्राम में आपको डिस्क्रिप्शन पे सॉरी टेलीग्राम में आपको मेरा नंबर मिलेगा, आप लोग वहाँ से मुझे संपर्क कर सकते हो। तो चलते हैं Tata Motors पर क्या हो सकता है आगे और सपोर्ट कहाँ पर है, आपको वो चीज़ हम लोग अभी थोड़ा देखेंगे। Tata Motors पर एक लेवल बता रहा हूँ टू नाइन्टी सेवन एटी पैसा, ये लेवल दिमाग पे रखिएगा, टू नाइन्टी सेवन एटी पैसा के नीचे सेल करना है, इसके ऊपर बाई करना है। एक चीज़ पहले बता देता हूँ, अगर Tata Motors two ninety seven eighty पैसा के नीचे चलता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा टू नाइन्टी टू एटी पैसा, दूसरा रहेगा two eighty six forty five पैसा। याद रखिए अगर Tata Motors two ninety seven eighty पैसा के नीचे चलता है सेल कर सकते हो, पहला टारगेट रहेगा टू नाइन्टी टू एटी पैसा और टू एटी सिक्स फोर्टी फाइव पैसा। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ टू नाइन्टी सेवन एटी पैसा का रेजिस्टेंस है, जैसे ही रेजिस्टेंस के ऊपर चलता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा थ्री ज़ीरो टू एटी पैसा, three zero seven eighty five पैसा। याद रखिए अगर Tata Motors two ninety seven eighty पैसा के ऊपर चलता है बाय कर सकते हो, पहला टारगेट रहेगा थ्री ज़ीरो टू एटी पैसा और three zero seven eighty five पैसा। एक चीज़ ध्यान में रखिए, कल वीकली एक्सपायरी है, टारगेट कभी भी बड़ा मत रखिएगा, टारगेट से पहले अपना प्रॉफिट बुकिंग करने की कोशिश ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए।
चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा भारत इलेक्ट्रॉनिक। देखिए भारत इलेक्ट्रॉनिक मैंने आपको कहा था कि 175 से सॉरी 76 के ऊपर एक अच्छा बाइंग आपको देखने को मिल सकता है। तो मुझे लगता है कि कल अगर 176 के ऊपर चलता है तो काफ़ी बड़ा आपको टारगेट देखने को मिल सकता है। तो देखते हैं कल कौन से लेवल पर आप उसको ट्रेड कर सकते हो। 174.40 पैसा आपका सपोर्ट का काम करेगा भारत इलेक्ट्रॉनिक। अगर 174.40 पैसे के नीचे चलाता है आप लोग सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा 172.30 पैसा और 170 रुपीज़, यहाँ तक आपको दो टारगेट रहेंगे। याद रखिए अगर भारत इलेक्ट्रॉनिक 174.40 पैसे के नीचे चलता है, सॉरी सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 172.30 पैसा और 170। रेजिस्टेंस रहेगा 176.50 पैसा। जैसे ही 176.50 पैसे के ऊपर चलता है भारत इलेक्ट्रॉनिक बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 178.15 पैसा और नेक्स्ट टारगेट रहेगा 179.80 पैसा। याद रखिए अगर भारत इलेक्ट्रॉनिक 176.50 पैसा के ऊपर चलता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 178.15 पैसा, दूसरा रहेगा 179.80 पैसा। तो गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस है मैंने सारे आपको क्लियरली बता दिया हूँ। प्लीज़ आप लोग सपोर्ट रेजिस्टेंस नोट करके ट्रेड करिए। और किसी को भी अगर मेरा वीडियो पसंद आता है, वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ किसी को फ्री Telegram Channel ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। उसके साथ साथ किसी को पेड सर्विस ज्वाइन करना है उसके लिए भी वो डिस्क्रिप्शन पे जो आ, मेरा फ्री Telegram Channel है उसमें ज्वाइन कर लीजिए। आपको ऑटोमेटिकली वहाँ पर आपको पेड सर्विस के लिए नंबर आपको प्रोवाइड किया जाएगा, जहाँ पर आप लोग संपर्क करके ट्रेड कर सकते हो। और किसी को भी अगर फ्री Demate Account Open करवाना है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया हूँ, चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा अशोक लेलैंड। देखिए अशोक लेलैंड पर भी हमने ऐसा ही कुछ प्लान किया था कि अगर ये सेलिंग के लिए जाता है तो कहाँ तक जा सकता है। तो मैंने डायरेक्टली आपको अशोक लेलैंड का टारगेट बता दिया था 122, 124, 25 पैसा और 122। तो यहाँ पर आपने देखा होगा आई थिंक इसने 124 रुपीज़ का यहाँ पर लो लगाया है। 127.60 पैसा के नीचे जाए तो 126.50 पैसा और 124.25 पैसा और 122। तो 124 तक ये सपोर्ट ले लिया, सपोर्ट के बाद ये ऊपर आ गया है। तो अभी क्या हो सकता है कल वो थोड़ा देखेंगे। कल के लिए कैंडल तो ख़राब बना है, फिर भी अभी भी थोड़ा हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगर ये रेजिस्टेंस के ऊपर चलता है तो हो सकता है यहाँ पर एक ऊपर के लिए एक मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा, यानी कि एक रिकवर करने के चांसेस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि कंटिन्यू कंटिन्यूसली ये थ्री फोर डेज से नीचे सेलिंग के लिए आ रहा है। तो मुझे उम्मीद है कि यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल मुझे अब बनने का एक उम्मीद दिख रहा है।
तो सपोर्ट पे चलते हैं, वन ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी पैसा सपोर्ट का काम करेगा। जैसे ही सपोर्ट के नीचे चलता है सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा वन ट्वेंटी फोर टेन पैसा और वन ट्वेंटी टू, यहाँ तक आपको टारगेट रहेगा। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ वन ट्वेंटी एट फोर्टी फाइव पैसा का रेजिस्टेंस है अशोक लेलैंड का। जैसे ही रेजिस्टेंस के ऊपर चलता है बाय करिए वन ट्वेंटी नाइन एटी पैसा और वन थर्टी वन ट्वेंटी पैसा। याद रखिए अगर अशोक लेलैंड one twenty eight forty five पैसे के ऊपर चलता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा वन ट्वेंटी नाइन एटी पैसा, दूसरा रहेगा वन थर्टी वन ट्वेंटी पैसा। रेजिस्टेंस सॉरी रेजिस्टेंस सपोर्ट रहेगा वन ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी पैसा, उसके नीचे चले तो सेल करिए वन ट्वेंटी फोर टेन पैसा और वन ट्वेंटी टू, यहाँ तक आपको टारगेट रहेगा। ध्यान से अगर किसी को प्रॉब्लम हो रहा है मेरे बात समझने में कमेंट करके पूछ लीजिए लेवल्स, या फिर टेलीग्राम में अगर कोई ज्वाइन है तो टेलीग्राम में कमेंट करिए, मैं आपको वहाँ पर अपडेट कर दूंगा। उसके साथ साथ किसी को अगर फ्री टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। किसी को अगर free demat account with lowest brokerage अगर आप किसी को चाहिए तो उसके लिए भी मैंने डी, डीमेट का डीमेट अकाउंट का जो लिंक है वो उसको मैंने दे शेयर किया हुआ है डिस्क्रिप्शन पे, चेक करके आप ओपन कर लीजिए अकाउंट। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा BEL, Bharat heavy electronics limited. तो इसमें मैं आज देने का रीज़न क्या है, क्योंकि ये भी एक अच्छे पैटर्न पे मुझे दिख रहा है कि सपोर्ट के एरिया में अभी मार्केट अभी ट्रेड हो रहा है। तो ये काफ़ी आई थिंक ये 22 23 के आसपास जब था तब इसको हमने ट्रेड किया था, इसको बाई करवाया था होल्ड करने के लिए। अगेन 28 के आसपास हमने दोबारा इसको सजेस्ट किया बाई करने के लिए। डेफिनेटली काफ़ी लोगों ने सिक्सटी और सेवेंटी के बीच में इसको एग्जिट किए होंगे, कुछ लोगों ने seventy five, seventy, seventy three, seventy four या सेवेंटी फाइव के आसपास एग्जिट किए। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर आपको कुछ ट्रेड मिल सकता है। कंटिन्यूसली एक डाउन ट्रेंड में अभी नीचे आ रहा है, तो मुझे लगता है कि इसको सपोर्ट कहीं भी तो लेना चाहिए। तो हम लोग अभी देखेंगे सपोर्ट कहाँ पर ही ले सकता है। एक चीज़ ध्यान में रखिए, अगर BEL अगर five two six zero fifty two rupees sixty पैसे के नीचे अगर सस्टेन करता है, आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा फिफ्टी वन रुपीज़ टेन पैसा, दूसरा रहेगा फिफ्टी रुपीज़ फिफ्टीन पैसा, और फिफ्टी रुपीज़ फिफ्टीन पैसा के नीचे चलता है फोर्टी नाइन रुपीज़ के आसपास आपको एक टारगेट देखने को मिलेगा। याद रखिए फिफ्टी टू रुपीज़ सिक्सटी पैसा के नीचे चले तभी सेल करना है। पहला टारगेट रहेगा फिफ्टी वन रुपीज़ टेन पैसा, दूसरा रहेगा <clears throat> सॉरी दूसरा रहेगा फिफ्टी रुपीज़ फिफ्टीन पैसा, तीसरा रहेगा फोर्टी नाइन। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ फिफ्टी थ्री रुपीज़ सिक्सटी पैसा का रेजिस्टेंस रहेगा।
जैसे ही रेजिस्टेंस के ऊपर चलता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 5465 पैसा, दूसरा रहेगा 5580 पैसा। याद रखिए 5360 पैसे के ऊपर चलता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 5465 पैसा, दूसरा रहेगा 5580 पैसा। तो गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस था मैंने आपको क्लियरली बता दिया हूँ। एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है, सपोर्ट रेजिस्टेंस को लिखना है और ट्रेड करना है। साथ ही साथ अगर वीडियो पसंद आता है वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। किसी को अगर फ्री Telegram Channel पर ज्वाइन करना है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया हूँ, चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। और किसी को अगर फ्री Demate Account Opening करवाना है उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया हूँ, चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।